बिस्मिल्लाइ रह्मान रही आज हम साइक्टिंगर बियालोजी चैपर नबर वान के अंदे एक्क्रीशन इन वर्टिब्रेट्स पढ़ेंगे इससे पहले हमने एक्क्रीशन इन वर्टिब्रेट्स पढ़ा था जिसके अदर हमने हाइडरा इसके बाद प्लेन एरिया अर्थवाम काकरोश की बात की है आज से हम से इन वर्टिब्रेट्स की बात करेंगे की जो जो हम हम हैट्रा से स्टार्ट हुए थे सो शुरूस में ऊपी एस्ट थे उस्टम नहीं था फिर प्लेम सेल देखा कि इसे हमने फ्रों नहीं कर्क प्र आगे अर्फवाम के अंदर मैटन ने फ्रीडियम आया और काकरोश के अंदर मार्फिजिंट टिबूस तो आहसा था यह जो एक्स्कुट्री सिस्टम था यह अड़ाप्टेशन के जरी है ठीक है यह नहीं कहलें कि एवॉलूशन के जरी आहसा सा प्रॉग्रेस में आ रहा था स ठीक है अब वर्टिब्रेट्स में भी दो किसमें कह लें एक थोड़ा से प्रिमिटिव टाइप है प्रिमिटिव टाइप के अंदर वही कह लें के जिस तरह मैटन अफ्रीडियम था ना के पूरी बाड़ी के अंदर थी वूल्स फैले वे थे हर सेक्शन के अंदर सो मैटन पूरा सिस्टम है जिसे हम आगे जाके पढ़ेंगे इसके अंदर खिड्नी आजेगी खिड्नी ठीक है यूरेटर आजेगा और इस तरह उरित्तरा इस वहां पढ़ेंगा आगे जाके यूरिनियर शिस्टम में आते हैं यहां पे कहने का मस्तला है कि बर्टिप्रेट में प्रिमिटिव डाइप है वो जो नसे हैं उनके अदर मैटन फिरीटम वही पुराना इनका वह है एक्सीम जबके जो आडवांस किसंदर शिस्टम एवूरेशनएज हो गया है तिक हम कहता है अडवूलूशन शेंके वह सब्सक्राइब लेकिन हमने यहां पर फूल से एडवास किसम के जो आँगे वर्टिब्रेट्स उसके बारे में बात करनी है इसमें बात करें जो पर अपिन आइडवास किसम के वर्टिब्रेट्स आइंए इसमें अधरतों फजारे से बात करने हैं। स्वेट प्रोड्यूस करती है इसके लावा इसमें सार्स होते हैं एक्स्ट्रा सार्स एक्स्ट्रा सार्स वह भी रिलीज आउट होते हैं यह सीबम की शकल में इसक्रीशन होती है लेकिन बाद में बाद आप यह भी कहा जाता है जो बैसिकली यह स्वेट रिलीज करता है यह वह गर्मी के वाज़ा से यह नि कहलें कि थंड़क फील करने के लिए ठीक है यह जब बहुत जादा टंपरेचर बाडी का बढ़ जाता है तो यह थर्मोडागुलेशन के देशे इ कि त्यवम्राट बाद में डाल देते हैं सीबम जो से है और सा लों से यह इस बैक्टिरियोशाईड YE Foundation के दू के दर भाजवा नहीं भी डाला जाता क्यों कई वह संवेट प्रडूश कर हैं थर्मोडागुलेशन से उसका लिंक है श्रीक अगर सीबम प्रडूश करुकरा सा तो वह बैक्टेरियोसाइडल है यह वह इम्मुनिटी के अंदर रोल प्ले कर रहे हैं ठीक है निए बाड़ी की डिफेंट सिस्टम के अंदर रोल प्ले कर रहे हैं तो बाज का या बाज दफा स्कीन को स्कुट्री आर्गन में नहीं डाला जाता है यह पहला इसा था स्कीन का जिसके पर कभी यह अग्रस में शामिल के जाता है बाज दफा नहीं भी कह जाता है अब हम स cha second part पर आते हम इसमें एक तो लिवर हो जाएगा ज्डिकर जिससे कहते हम से इस बाठ और जो शाहरी बात आफ पूरा यूडिनरी सिस्टम यूडिनरी सिस्टम यूडिनरी सिस्टम के अनतर ओर एक किट्नी आजेगा हमारे पर आगे हम बात करेंगे किडनी के बाद यॉरीटर से और यॉरीटर से शयरेट जा और किडनी जो बना होता है वह नेफरान से बनाता है तो हमारा है हो यहाँ पर गोंगा में निफरान होंगा क्यों अधियों कि अह दो cambrile आज हम लिवर को डिसकस करेंगे किस तरह आरग्रम के तोड़ पर रोल प्ले करता है इससे पहले हमने आपको याद होना चाहिए हमने एक यूरिया सैक्ल पड़ा था ठीक है वह कहां पर होता है टेक्स प्लेस इन लिवर ठीक है यह आपको सामने लिवर की डायग्राम के नदर आ रही है अगर यूरिया सैक्ल हम रिवाइज करें तो इसमें हमार पस क्या था कि पहला अमुनिया का मालीकूल ठीक है इसे चलो डायग्राम वह थोड़ी कर लेते हैं अगर्णी कारबन एकसाइड नहीं चू नहीं नहीं सो यह पहले हम पढ़ चुके हैं हम अपस नित्रूजन दो नित्रूजन जों से वह यूरिया बना देता है इसके अदर यह सारा स्केप्स होता था कि सबसे पहले वह ऐल और थिनिंग अंदर सित्रूलीन बनाता था था अगर फिशिस की बात देंगे ना फिशिस में हमें और यूरिया बनाता है नहीं लिवर ने और मिचिने बना रहते हैं अगर फिशिस की बात देंगे ना फिशिस में हमें यह एनेस्टरी अमूनिया देगा और अगर हम बर्ड की बात करेंगे तो यह हमें यूरिकेसिड देगे यूरिकेसिड का थोड़ा बड़ा फार्मूला है और जबके यूरिया किस केस में है यूरिया टैरिस्टिल एनिमल्स नहीं मैमल्स की बात कर लेंगे वर्टिबेर्स की केस आभ हैं जिसके अंदर जायते और इंफीब्रियन आजए जैने वह यूजिय के अपना बेस्षी नियोट करते हैं इसके लावा हमौ इसके की और फुंक्शन्स बढ़ते हैं हैं जिसे हम कह सकते हूं हूं कि स्टाइटिक फंक्शन ओ लिवर ठीक है फंक्शन पढ़ेंगे हम लिवर के सो लिवर सबसे पहले आपको एक चीज़ यह में होनी चाहिए कि जो लिवर है इस मैटाबॉलिक हब और बार्डी के बार्डी के जाद तर मैटाबॉलिसम होगा वो ठीक है अब मैटाबॉलिक में कह सकते हैं कि मैटाबॉलिक के अंदर एक सेंसिस आ जाएगी दिसके बढ़ा हूं पहिस हमने ऊंगे जिसके बनाएगा ठीक है नाइटुजेंश लेस्ट बनाएगा बनाएगा जिसके अंदर जूरिया था उर्टर इसमें और ओजएगा बनाएगा इसमें बनेंगे प्लाज्मा प्रोटिन चीकर यह नि कहलें कि बलड के लिकन होता है अब अब को थोड़ाब आइडिया हो रहा है जब जब हम किसी ट्यूब में आप ट्यूब बनाता हूं इसके ने ब्लड लेते हैं इसको थोड़ी देर अगर हम छोड़ दें घंटे के लिए छोड़ दें तो आपको मैसूस होगा कि कुछ लिक्विड का पॉर्शन उपर रहा जाता है लाइक दिस और फिर जो रेड ब्लड सेल् जो उपर वाला हिस्सा होता है इससे हमके कहते हैं प्लाजमा जो प्लाजमा इसमें 99% वाटर होता है इसके लावा ब्लड प्रोटीन गहरा होती है नीचे जोंसे हैं वह ब्लड सेल्स होते हैं और यह सारा क्या था ब्लड था ठीक है ब्लड को हमने आदर घंटे के लिए रख नीचे बैठेगे से जो जो प्लाज़मा प्रोटीन हैं धिक है नहें प्लाजमा जने प्रोटीन से बना उता वह भी 20 बनाता है लिवर ऐसमेंक डी इसमेट क्लॉटंग्टिंग फेक्टेशं एحد होते हैं अगर आपको थोड़ा बहुत याद और डाइस्टिव सिस्टम का सो बाइल के अंदर क्या होता है साल्स होते था मॉस्टी ठीक है और बाइल किसलिए यूज होता था बहला डाइस्टिशन ओप कहलें के या इमल्सिफिकेशन का वर्ड यूज होता है एमल्सिफिकेशन जाग से बनाता है इमल्सिफिकेशन ओव लिपिड्स कहां होता है इंटस्टाइब गंदर जाता है। वहां पर अधिकेसिशन करता है वो फिर उसके बाद डाइश्टिक आफ करता है कि इसके लाब हो से कहलें कर यह स्टोर्ज पार्ड भी होते हैं इसके इं लिपस्ट्रोल यो बनाता है लिपस्ट्रोल में गटक्षब इसके इसका कुछ करते हैं जिसक्रइब प्रक्रिद में डिसक्रायमे ऎते हैं उसमें से लिवर में से लिवर के पास option होता है कि लिपिट की quantity को आगे जाने दे या फिर उसे रोग ले सब्सक्राइब यह भी कहलें कि सेंसिज के अदर हम इसके डाल लेंगे से और यह फिर प्लाजमा लेवल होता है इनका लिपिट का ठीक है जिसना हम HDL high density होते हैं LDL low density lipids सो यह फ्लाजमा इसमें फिर ब्लड केमिस्ट्री सारी आ जाते हैं ठीक है कि क्या क्या उसके अंदर हम कहलें के लिपिट का कितना portion है और फिर आपको पता नहीं कि लिपिट्स यूज कहां होते हैं लिपिट्स का यूज का यूज काफी जगा है मसलन सेल मेंब इसके बाद हम आते हैं इसकी storage के अपड़ से यह तो सेंसिस होगे सारी यहनी सेंसिस को हम ने किसमें डाल दिया अना बॉलिसम के अंदर अब यह कुछ चीज़ें जो से नहीं यह store भी करेगा storage storage में सबसे पहले जो से इक्जेम्पल है इसमें सबसे पहला पार्ट होगा वह ह आइडन ठीक है यह यह आइरन को store करता है सभी अब यहाँ पर डिटेजर नहीं लिखिवी लेकिन बेसिकली यह आइरन store करता है हीमो सीड्रीन की शेकल के अंदर ठीक है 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 मुझे सपैलिंग से याद नहीं है सिड्रीन और फैरेटीन होता है ठीक है कुछ यहीचेंड की शकर में मिलते हैं इस तरह है व हम ब्लॉड के जाद ये प्लैकोजन सफरा यह प्लैकोज में अगर कम हो तो तो घ्लुपजन से से तुपर अश्लिवार होते हैं फिर फे गलॊजिंज फेपर कर दो सै अब हम चल तने इसकी कन्वशिए के पर के स्टोरिज हो गया इसके बाद इसके एक प्रॉसिस होता है कन्वरियें का सिटानि वह यह हो है जो मैं आभփ आपको बता चुका हूं pry कन्वरियंड में इस बांडरी बनाता हूं बीच में। आगर बलड के अंदर ग्ल्यकोज जाधा होगी। तो वह बलड करेगा इससे लीवर में भेज़ेगा और वह से इस्टूर करेगा किस शकल में। ग्लाइकोजिन की शकल में ओगर बलट में ग्लॉकोज की कम हैं पहले लाफल किसा द कडा अगर ग्लॉकोज का लाफल बलट के ंदर कम हो जाता और ढूंए अधर करेंगा अगें ग्लुकोजु काल कैम अगर अगर यह जितल आता है जाजय हो एक प्राणा होता है हâte करेंबता है एक ढूस इयुक्तल है अको-दोर कुषतए है जब प्रेश इस नाइक और से खंळ हम व्हाहँ होता ऐसे जिश्य ARM के हो वहникомई के करता है Gef टॉखत प्रीश एक नहीं वाषार की far पुराना मठीरल होता है इसको दुबारा ये रीजनेरेट करता है दुबारा यूस के अंदर लेके आता है इसकी एक्जेम्पल के है मसन जो आर्बिसीस होता है ना रेड ब्लॉड चल्स सब्सक्राइब को और फर्वाइब करता है इसको री साइकल करता है रीजनेरे आर्बिसीस बनेगे ना तो उसके अंदर ये आरें को त्बारा डाल देता है जो कब इसका पहुत रोल है जो कहां पर यूज है और बीसित के अंदर सो यह हो गया इसका रीसाइकली दे यहां पर आपकि आयरें के ग्जेम्पल दे भीगे विए जो कि करता है इसका लिएors , 2021 है रुडरी टौकस्ट प्र पर बहरा है हो आते हैं। inhibitors inhibitors से मुराद इन्जाइम inhibitors होता हुआ है toxins are substances which have adverse effect ठीक है इनका adverse effect होता है effect on body metabolism body metabolism यानि इनका body metabolism के पर adverse effect होता है why because they inhibit the enzymes यानि जो काम enzymes कर रहते हैं या उनको साथ जाकर bind कर रहते हैं होने inhibit कर देता है so toxins की detoxification होती है process होता है जिसके अंदर इनके effects को कहलें के minimize कर जाता है detoxification detoxification की best example है कि हम drugs लेते हैं drugs body के अदर drugs हमना है medicines है medicines भी डाल सकते हैं so medicine use करते हो बाड़ी के लिए useful है लेकिन कुछ portion body के लिए harmful भी होता है तो इसको ऐसा-सा detoxify किया जाता है इस तरह pesticides होते हैं pesticides भी harmful होते हैं हमारे लिए ठीक है और इसमें कहलें के कुछ नशा और ड्रक्स भी होते हैं ड्रक्स से इहां पर आप क्या लेंगे बला नशा और जिन से नशा होता हो ठीक है नशा और ड्रक्स सो इनकी भी detoxification के लिए help करता है सबस्क्राइब करता है सबस्क्राइब करें सबस्क्राइब हमने सेंसिस करेंगा चीज़ है ठीक है उसमें nitrogenous waste था लाइक यूरिया यूरिक केसिड अमूनिया बनाएगा फिर प्लाजमा प्रोटीन्स बनाता है clotting factors होते हैं enzymes होते हैं ठीक है इसके लावा albumins होती है globalins होती है यह digestion के part के अंदर आते हैं digestion की accessory आर्गन के लिए help करता है और फिर lipids cholesterol lipoproteins यह इससे blood chemistry यह control कर रहा था blood chemistry से और फिर हमने देखा यह कुछ conversion करता है और storage होती है इसको बहुत है इसके बहुत है इसके लिए आर्गन को रखता है रिक्लिंग भी करता है इसके लब ग्लाइकोजिन होता है जो कि इसको इसको स्टोर करेगा देन कर रहा होता है मसला बलड में ग्लुकोज ज्यादा हो तो इसको बलड से यह ग्लुकोज को आपिस लेका कोन लेन इसमें काम पर लिए और जिसमेंन सुलीन नहीं वह डायबेट्स की भंज यह हैं इंसूलीन हगा को जो जो को सेले को अङलेuing कर में कर रहा होता है सेंट्रल एटम और को यह dripping मेन को रिसेकल करते हैं वन्ट डेर्स के बाद 20 भाद 117 ड烟ी हो जाते हैं सो उसकुपने की हीमोग्लोबिन जो एक चथरेक्षिशन आपस्ल ग्रोटीन है जुए हिमोग्लोविन बएसिक पिर दीक बना रहा हो टो करते हैं इस तरह हमारे मेटबरोशम पर एड़एस एफेक्ट होता है। इनकी डीक सब्सक्राइब करने का है वह और ड्रॉक्ण जो नशावर होते हैं। इस तरह साइनाइस का नाम सुनना होगा आपने जैरी ले होते हैं। छांप के हैं। तो यह सारे लें तॉक्सिंज कि निए गीस के पास होता है रेवड के पास होता है सब अब हम जरा वापिस चलते हैं हमने एक स्टार्ड कहां से लिया था सभी रेख वर्टि अधिक्री प्राने किसम के अडवांस हो गैसे प्रिमिटीव तैप के नदर वही जो आर्थवाम के नदर बादी के बादी के हर पार्ट मुझा जबकि एडवांस के दर यूरिनिरियर इस्टम हो गया जिसके आड़ खिडनी और पेल्विस्ट के पड़ेंगे और इसमें एक इसके हैं स्किन को बाज का एक्स्ट्रूड कर दे जाता है अगर यह स्ट्रोड प्रड्यूश करता है तो थर्मो डागुलेशन में हल्प करता है तेंपरिचे कई हर और किडिनी कीडिनी में भी सिस्टम अपड़ा जिसमें चिडनी उरी्टर दुरुटर के जिस किरने नेफ्रॉन बेसिकली रखएंगे और लिवर के बारे में हमने डिएवाग पड़ी कहना है इसके सारे rar फ्रंक्षन पड़े हैं विज़ ngàyओं स्टेटिक फंक्षन क्या क्या होते हैं सहीर सो नच्ट लेक्चर की हैं हम किट्निज की नेफरों का फॉर्दर तेयल लिष सिस्टम की बारे में बाथ करेंगे तो आज के लेक्शिर में हमने जो जादा फोकुस किया वो किसके बारे में लिवर के बारे में जो के मेटाबॉलिक हब है स जती हो आज करेंगे में हमने से खाम है झाल झाल